Smart and Legal Guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, बहुत टाइम से आप लोगों को इस पोस्ट के बारे में जानना था। हमारा junior legal officer Rajasthan के अंदर जिसकी वैकेंसी आती है और लास्ट टाइम इसकी वैकेंसी जो है अपनी 2019 के अंदर रिलीज करी गई थी और 2019 के बाद में अब ये 2023 के अंदर आपकी junior legal officer की जो वैकेंसीज हैं आ चुकी हैं। टोटल 140 पोस्ट यहाँ पे खाली हैं और 140 पोस्ट हम इसके बारे में समझेंगे। पूरा का पूरा कंप्लीट नोटिफिकेशन, एज लिमिट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, सिलेबस क्या है और कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं वगैरह वगैरह, लास्ट डेट क्या होगी, कब नहीं होगी, सारी चीजें हम इसके बारे में जानते हैं। तो ज्यादा देर ना करते हुए वीडियो को समझते हैं। सबसे पहली बात, इसकी जो वैकेंसी है हमारी अभी फाइनली ये आज 5 जुलाई 2023 को ये एडवर्टाइजमेंट रिलीज करा गया है। 134 पोस्ट आपकी जो है नॉन टीएसपी के अंदर है और टीएसपी के अंदर टोटल 6 पोस्ट यहाँ पे खाली हैं। और ये जनरल कैटेगरी है, अपना कैटेगरी वाइज यहाँ पे पोस्ट को बांटा हुआ है। यहाँ पे आप आराम से ये चीज को देख सकते हो कि मैं अगर जनरल कैटेगरी का हूं, मैं अगर शेड्यूल कास्ट की कैटेगरी हूं, कैटेगरी का हूं, अगर मैं शेड्यूल ट्राइब्स या ओबीसी या एमबीसी या ईडब्ल्यूएस कोई भी कैटेगरी में आता हूं तो मेरे लिए कितनी सीट्स रहेंगी। अगर मैं मुद्दे की बात करूं तो यहाँ पे नॉन टीएसपी मतलब 35 पोस्ट हैं, टीएसपी के लिए यहाँ पे एक पोस्ट जनरल, टोटल 36 पोस्ट हम मान के चल सकते हैं कि ये जनरल वालों के लिए खाली है। अब इसके अंदर मुद्दे वाली बात आपको ये देखनी पड़ेगी कि यहाँ पर आपके लिए जो डिग्री के लिए आप अप्लाई कर, इसके लिए अप्लाई करोगे ना, तो आपके पास लॉ की डिग्री होना मैंडेटरी है। फाइनल ईयर का बच्चा फॉर्म भरने लायक बिल्कुल भी नहीं है। पहले जब 2019 वाली जब वैकेंसी निकाली गई थी ना, तब जो है फाइनल ईयर का भर सकता था, लेकिन अब जो है 2023 वाली ने देखो क्लियर तौर पे लिख दिया है must be a law graduate. Video में आगे बढ़ने से पहले मैं एक बहुत जरूरी जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं। बहुत सारे एडवोकेट्स, यंग एडवोकेट्स परेशान होते हैं कि मेरे को अगर पर्टिकुलर कोई एप्लीकेशन फाइल करनी है कोर्ट के अंदर, मेरे को अगर कोई पर्टिकुलर केस फाइल करना है एक कोर्ट के अंदर, ट्राइब्यूनल के अंदर कोई एप्लीकेशन लगानी है, कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी के पास में कोई एप्लीकेशन लगानी है, इनफैक्ट मेरे को अपने जहां पे मैं जॉब कर रहा हूं वहां पर कोई एप्लीकेशन लगानी है, तो उसका ड्राफ्ट का फॉर्मेट क्या होता है, सारे के सारे सभी लोगों के लिए मैंने एक सिंपल सॉल्यूशन आप सभी लोगों के लिए लेकर आ गया हूं। कंप्लीट आपको जो है 4000 से ज्यादा ड्राफ्ट केवल और केवल 499 के अंदर आपके लिए मैं लेकर आ चुका हूं। केवल आपको मेरा Smart & Legal Guidance के नाम से एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर, अपनी एप्लीकेशन के ऊपर ही दिख जाएगा ये पर्टिकुलर ड्राफ्ट का ये पर्टिकुलर फॉर्मेट। तो वहां पर आपको 499 पे करने के बाद में कंप्लीट दुनिया संसार के, इंडिया के किसी भी कोने में आप वकालत करते हो तो वहां पर आपको कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन लगानी है, सूट फाइल करना है, कुछ भी करना है, सारे के सारे ड्राफ्ट आपको 100% एक्यूरेट, 100% एडिटेबल आपको देखने को मिलेंगे। आप अपने केस के हिसाब से, अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से उसको एडिट करके चेंज कर सकते हो और कंप्लीट आपको फॉर्मेट मिल जाएगा। कोर्ट का कोई ड्राफ्ट होता है, Income Tax, GST का कोई ड्राफ्ट होता है, Corporate Business का कोई ड्राफ्ट होता है, HR, लीगल फॉर्मेट्स सारे के सारे मैंने आपके लिए अपलोड कर दिए हैं। यहां पर जो है आपको एडॉप्शन का affidavit, agreement, application, appointment, अप्रेंटिसशिप, आर्बिट्रेशन का, असाइनमेंट, बैंकिंग, बॉन्ड एंड यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट 100% एक्यूरेट है, याद रखिएगा। सारे के सारे कोर्ट के लीगल ड्राफ्ट, Income Tax के हिंदी वाले ड्राफ्ट भी मैंने अपलोड कर दिए हैं कि अगर कोई हिंदी में वकालत करता है और हिंदी के अंदर उसका एप्लीकेशन अपनी फाइल करनी होती है, हिंदी वाले भी मैंने ड्राफ्ट सारे के सारे डाल दिए हैं। Supreme court, high court, district court, civil court, tribunal, X Y Z, किसी भी जगह पे आपको ड्राफ्ट फाइल करना है तो ये कंप्लीट सॉल्यूशन मैंने आपके लिए ला चुका हूं। आपको smart and legal guidance application download करनी है, उसके बाद ये ड्राफ्ट सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। और आपने 3 साल वाली एलएलबी करी हो या 5 साल वाली एलएलबी करी हो, कोई बात नहीं, आपके पास लॉ की डिग्री होना जरूरी है, साथ में आपको हिंदी लिखना आना बहुत जरूरी है, साथ में आपको राजस्थान का कल्चर होना पता बहुत जरूरी है कि जो राजस्थानी का कल्चर है वो अच्छे से आपको आना चाहिए, हिंदी लिखना बहुत अच्छे से आना चाहिए, लॉ की डिग्री आपके पास होना बहुत जरूरी है। कितनी परसेंट है, कितनी परसेंट नहीं है, ऐसा कुछ भी रिक्वायरमेंट यहाँ पे क्लियर तौर पे नहीं करा गया है। और यहाँ पे आपको जो सैलरी दी जाएगी हर महीने वो 3600 पे ग्रेड पे मिली जाएगी एल टेन के ऊपर। ये एल टेन मतलब आप मान के चलिए आपको 51,000 अप्रॉक्स के अमाउंट सारे अलाउंसेस वगैरह मिला के आपके बन जाएंगे, ठीक है। इक्यावन हजार, तिरपन हजार, पचपन हजार, साठ हजार तक भी अगर कुछ अलाउंस के कोई एरिया के अंदर ज्यादा मिलता है तो ये आपकी जो सैलरी है ये बना करेगी। अब इसके अंदर जो एज लिमिट की बात करिए, मिनिमम आप अगर 21 साल के हो ना तो आप एलिजिबल हो, मैक्सिमम अगर आप 40 साल के हो ना आप एलिजिबल हो। तो 21 साल से लेकर 40 साल का कोई भी व्यक्ति अपना फॉर्म भर सकता है। और इसके अंदर एक जरूरी बात यह है, यहाँ पे ना रिलैक्सेशन भी दे रखा है कि अगर कोई भी मेल कैंडिडेट है जो schedule caste, schedule tribes, backward classes, more backward classes, MBC की बात करी थी ना, ईडब्ल्यूएस के अंदर आता है तो उसको 5 सालों तक का यहाँ पे अपना वो मिलेगा रिलैक्सेशन। और अगर कोई वुमेन है जो schedule caste, schedule tribes, backward classes, more backward classes, EWS के अंदर आती है तो महिलाओं को 5 साल तक का, यानी 40 साल तो है ही टोटल, अगर कोई 50 साल की महिला है वो भी अपना फॉर्म भर सकती है अगर वो पर्टिकुलर ये अपने रिजर्व कैटेगरी के अंदर आती होंगी। और अगर कोई भी महिला है जो जनरल कैटेगरी में है, उनके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है अपना, वो क्या बोलते हैं, शेड्यूल कास्ट का, शेड्यूल ट्राइब्स का, ओबीसी का, मोर बैकवर्ड क्लासेस का, तो जनरल कैटेगरी की कोई भी महिला है उनको रिलैक्सेशन 5 साल का दे रखा है। 40 साल तो मैक्सिमम है ही, 5 साल और मिला के 45 ईयर्स तक की अगर कोई भी महिला है ना वो अपना फॉर्म भर सकती है JLO के लिए, बहुत बढ़िया बात है। और अगर कोई भी विडो या डिवोर्स्ड वुमेन है, उनको मतलब उनके ऊपर कोई भी एज लिमिट नहीं है, आप कोई भी एज की होंगी अगर तो आप फॉर्म भर सकती हो, ये हमारे को क्लियर तौर पर बता रखा है। एंड ये सब रिजर्वेशन की बात करी हुई है कि आपको कौन कौन सा सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, कौन कौन सा नहीं देना पड़ेगा। अगर आप डिसेबिलिटी में आते हो तो ये कानून के तहत जो सर्टिफिकेट का बनता है वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है जी। और यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन है ना, ये देखो, ये आपको मैं थोड़ा सा जूम इन करके और दिखा देता हूँ। ये लिखा है आपको 10 जुलाई 2023 से फॉर्म भरना चालू हो जाएंगे और 9 अगस्त 2023 तक आपको फॉर्म भरने की लास्ट डेट रहेगी। तो 10 जुलाई से लेके और 9 अगस्त तक आपके फॉर्म भरने की ये लास्ट डेट रहेगी। बहुत जरूरी चीज है ये, ये आपको समझना। हम आगे चलते हैं इसके अंदर।
और जो आपको अप्लाई करना होगा ना, तो अप्लाई करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, कमेंट बॉक्स के अंदर पिन कर दूंगा। ये रही हमारी ऑफिशियल वेबसाइट, ये रही हमारी ऑफिशियल वेबसाइट, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको फॉर्म भरने के लिए मिल जाएगा। आपको ना ओ आर ए अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, जैसे हम फॉर्म वगैरह और भी जो एग्जाम्स के भरते हैं ना, ओ टी पी वगैरह, अपनी फोटो अपलोड करनी होती है, सिग्नेचर अपलोड करना होता है, ओ टी आर का जो हमारा ये रजिस्ट्रेशन होता है, ठीक है जी, ये भी हमारे को समझ में आ गया है। और यहाँ पे जो आपकी एक वो होगी पैसे भरने की जो आपकी फॉर्म की फीस होगी छह सौ रुपये है रिजर्व वालों के लिए, चार सौ, चार सौ रुपये आपको फॉर्म भरने के लिए मिलेंगे। अब बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये कि अब मेरे को सिलेबस बता दो। सबसे पहली बात, आपके चार पार्ट्स में पेपर हुआ करेगा, हर एक पेपर के आपको तीन घंटे दिए जाएंगे सॉल्व करने के लिए, ठीक है। और ये इस पेपर के बाद आपका डायरेक्ट वो होगा, अ, इंटरव्यू, कोई भी तरह का यहाँ पे मेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। केवल आपको पेपर वन क्लियर करना है, पेपर टू क्लियर करना है, पेपर थ्री क्लियर करना है, पेपर फोर अपना क्लियर करना है। जैसे ही आप ये अपना पेपर क्लियर कर लोगे तो डायरेक्ट आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन, सीधा इंटरव्यू दोगे, इंटरव्यू देने के बाद आपका क्लियर तौर पे, अ, अपना क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे जो पेपर वन हमारा जो है कॉन्स्टिट्यूशन, और कॉन्स्टिट्यूशन आपसे पूरा नहीं पूछा जाएगा, केवल फंडामेंटल राइट्स का एरिया, केवल डीपीएसपी का एरिया, केवल हाई कोर्ट का एरिया, केवल सुप्रीम कोर्ट का एरिया, केवल आपसे अटॉर्नी जनरल का एरिया पूछा जाएगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इनके रिगार्डिंग केस लॉज पूछ लेंगे, प्रोविजंस पूछ लेंगे, फंक्शनिंग पूछ लेंगे, ठीक है। और, और ये रिट पिटीशन का भी आपसे पूछा जाएगा, रिट पिटीशन का भी आपसे एरिया पूछा जाएगा। अब, अ, पेपर टू की बात करी जाए तो आपसे सीपीसी पूछा जाएगा, सीआरपीसी पूछा जाएगा केवल, याद रखिएगा। और ये भी आपका पूरा कंप्लीट आपसे सीपीसी नहीं पूछेंगे, पूरा कंप्लीट सीआरपीसी नहीं पूछेंगे, केवल सीपीसी और सीआरपीसी आपको उतने लेवल तक आना चाहिए जो गवर्नमेंट ऑफिसेज में हमारे को इस्तेमाल करने में याद रहे, केवल वहां तक आएगा। और एविडेंस एक्ट आपको पूरा आना चाहिए, लिमिटेशन एक्ट पूरा आना चाहिए, इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट एक्ट आपको पूरा आना चाहिए, ड्राफ्टिंग के जो भी रूल्स होते हैं वो आपको पूरे आने चाहिए। चौथा पेपर आपका होगा जनरल इंग्लिश का एंड जनरल हिंदी का, पच्चीस पच्चीस मार्क्स का। अगर पचास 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 डेढ़ सौ मार्क्स, दो सौ नंबर का आपका पेपर होगा, दो सौ नंबर की आपकी जो है मेरिट तैयार होगी। अब दो सौ में से आप पे अगर मेरिट पे नंबर आएंगे तो आप अगर इंट-, फिर आप इंटरव्यू में जाओगे, इंटरव्यू जो है आपको देना पड़ेगा अपना पच्चीस मार्क्स का, इंटरव्यू आपको पच्चीस मार्क्स का होगा। टोटल टू ट्वेंटी फाइव मार्क्स की यहां पर मेरिट बनेगी। तो जितने मार्क्स आपके स्कोर होंगे, आप, अ, junior legal officer बनने लायक हो या नहीं हो, ये आपकी मेरिट के ऊपर डिसाइड करा जाएगा। अब थोड़ा सा हम ये देख लेते हैं कि जो ये चार पेपर है ना, इसमें पेपर वन के अंदर आपको तीन घंटे हर एक पेपर में देने पड़ेंगे। पासिंग मार्क्स मतलब पचास में से आपके चालीस परसेंट अगर आ रहे हैं तो ये माना जाएगा आप पास हो, लेकिन मेरिट पे मुद्दे वाली बात मेरिट पे आएगी। याद रखना कि आप इंटरव्यू के लिए जाओगे या नहीं जाओगे, ये मेरिट लिस्ट तैयार होगी, उस पर डिपेंड करता है। और सारे के सारे पेपर जो है अपने हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे। जो ये इंग्लिश वाला है ना, इसको हिंदी लैंग्वेज में नहीं हो सकते, तो कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। और जो standard of the language of the paper, वो हमारा जो लेवल होता है वो होगा, इसमें कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, ठीक है। एंड यहाँ पे जो आपसे वाइवा वॉइस, अब वाइवा वॉइस में ना सबसे ज्यादा मेरे मुताबिक, क्योंकि आपसे लॉ तो पूछेंगे नहीं, क्योंकि लॉ तो देख लिया कि हाँ भाई आप क्लियर करके आ रहे हो पेपर, तो लॉ तो आपको अच्छा खासा आता है। इंटरव्यू में सबसे ज्यादा पूछेंगे कि आपसे राजस्थानी कल्चर के बारे में, राजस्थानी करंट अफेयर्स के बारे में, राजस्थान के कोई भी रिसेंट मुद्दों के मुद्दों के बारे में। और जब आप पोस्ट पे आ जाओगे, जो चीज आपको डील करने को मिलेगी, टैकल करने को मिलेगी, उसके रिगार्डिंग आपको सिचुएशन फंसाकर वो सिचुएशन वाइज आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे। तो ये सारी चीजें मेरे मुताबिक आपको JLO के इंटरव्यू में देखने को मिलेंगी। तो जैसे आप ये अपना, ए, सारी चीजें डिटेल में बता दोगे तो इंटरव्यू आपका क्लियर हो जाएगा, पूरी उम्मीद रहेगी।
ठीक है। और junior legal officer के लिए लोग बहुत ज़्यादा वेट करते हैं, तो मेरे मुताबिक ये कंपटीशन अब हाई रहने वाला है और बहुत सारे लोग अभी एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे हैं, वेट भी कर रहे हैं। अब यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी दिख चुकी है तो कंपटीशन हाई रहेगा। और जो मैंने आपको डेट्स बताई है ना, ये आपका 10 जुलाई 2023 से लेके 9 अगस्त 2023 तक यहाँ पे फॉर्म भरने की जो डेट है, इस पे थोड़ा सा फोकस कर लेना। बहुत लोग यहाँ पे सो जाते हैं कि अभी तो बहुत टाइम है, फिर टाइम निकल जाता है, रात ये 12 बजे तक रहेगा, रात के 12 बजे तक। तो अगर आपको कोई भी डाउट रहेगा या कोई भी दिक्कत रहेगी, कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन जाननी होगी, क्योंकि मैंने अप्लाई कब करना है कब नहीं करना, कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं कर सकता, एज लिमिट क्या है, सिलेबस क्या है, पेपर कैसे फॉर्म में होगा, इंटरव्यू होगा या नहीं होगा, सारी कंप्लीट डिटेल्स मैंने आपको बता दी है। फिर भी आपको कोई डाउट आएगा तो कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना, और वीडियो को लाइक करे बिना, वीडियो को शेयर करे बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।